तिल और गुड़ की ये बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी रोटी आप ज़रूर बनाइए। बहुत ही आसान तरीके से हमने इसे बनाया है। एक बार ठंड में ज़रूर खाना चाहिए। इसे कद्दूकस कर लीजिए गुड़ को, उसमें आधी छोटी चम्मच काली मिर्च मिला लेंगे, एक छोटी चम्मच भर के सौंफ लेंगे और उसे अच्छे से कूट लेंगे और गुड़ में मिक्स कर लेंगे। एक बड़ा चम्मच तिल लेंगे, उसे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। जब ये चटकने लगे तो इसे उतार देंगे और ठंडा करके इसे भी कूट लेंगे और कूट के गुड़ में मिला लेंगे। जो कद्दूकस करके रखे हैं गुड़ में, उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे गुड़ को। तिल और सौंफ और काली मिर्च सब अच्छे से मिक्स हो जाएगी। इधर गेहूँ के आटे की दो लोई लेंगे और दोनों को बेल लेंगे सेम साइज़ में। एक बेला हुआ रोटी पे हम घी लगाएँगे, उसके ऊपर गुड़ रखेंगे कद्दूकस किया हुआ और चारों तरफ फैला लेंगे और दूसरे रोटी से हम इसे कवर कर लेंगे। अच्छे से कवर करेंगे ताकि गुड़ बह के बाहर नहीं आए सेकने पे। और धीमे धीरे धीरे हाथ से इसे बेल लेंगे, बिल्कुल हल्के हाथों से बेलेंगे और इसे तवे पे डाल देंगे। दोनों तरफ से उलट पुलट करके घी डाल करके अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। ये अपने आप अच्छे से हट जाती है क्योंकि इसमें घी डली हुई है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बच्चों को भी दीजिए। गुड़ स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है।